दोस्तो टाइगर और हिरन की स्पीड लगबग सेम होती है और हिरन चाहें तो टाइगर से आसानी से बद सकता है क्योंकि टाइगर लगातार इतनी दूर तक नहीं दोर सकता है तो फिर हर बार हिरन ही क्यों मारा जाता है चलिए इस वीडियो में जानते हैं दोस्तो टाइगर की स्पीड 50 से 65 किलोमीटर पर आवर होती है जबकि हिरन की स्पीड 80 किलोमीटर पर आवर होती है लेकिन जिंदगी और मौत की रेस में आखिर हिरन कहीं सिकार क्यों हो जाता है दोस्तो बात यहां स्पीड की नहीं होती है बलकि होसली की होती है हीरन बड़े खुंखार जानवर के डर के कारण अपना होसला खो देता है और उसे लगने लगता है कि बस अब हो गया मैं मरने वाला हूँ और डर के कारण घबडा के खुद को टाइगर के सामने सलेंडर कर देता है जिससे हीरन मारा जाता है इसलिए दोस्तों कभी भी किसी चीज के सामने दर के हार नहीं मानना चाहिए दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जुरूर कीजिए